हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं अनिश अमराइक। आज एक छोटा सा वीडियो लेकर आया हूँ अपने H T P M nine के न्यू ब्लॉक में, जो इस साल हम लोगों ने प्लांट लगाए हैं। तकरीबन इस ब्लॉक में हमारे 1600 के आसपास जो है प्लांट लगे हैं। जो प्लांटेशन है हम लोगों ने ये 15 से 20 मार्च के आसपास करी थी और इस टाइम अगर आप विगर देख पा रहे हैं तो तकरीबन काफ़ी अच्छी ग्रोथ हमारे प्लांट में आ चुकी है। एक एक फीट के आसपास भी काफ़ी प्लांट जो है हमारे पास ग्रोथ ले चुके हैं। आप देख पा रहे हैं कि जैसे कि हमारे विंटर में जब हम हमारे पास प्लांट आई तो, तो हमने इसमें कटिंग की थी और जितने भी थोड़े हमें कहीं सेंटर लीडर के साथ कंपटीशन जो लग रहे थे थर्टी परसेंट की जो मोटाई वाले फैदर थे वो हम लोगों ने रिमूव किए थे और जिसकी लेंथ भी काफ़ी अच्छी आ चुकी है। और जो ये वैरायटी है, ये वैरायटी है हमारे पास लगी ऑर्चर्ड में, ये है बिग बक्स जो वॉलनट स्टेज के आसपास इसका फ्रूट साइज़ आ चुका है। और अगर इसके फ्रूट की बात करें तो फ्रूट भी काफ़ी अच्छा बन रहा है और वैसे नेक्स्ट ईयर इसके प्रॉपर रिजल्ट हमें देखने को मिलेंगे, क्योंकि इस साइड इस स्टेज पे अभी तक जो है ट्वेंटी परसेंट जो धूप वाली साइड उस साइड कलर भी आ चुका है। जैसा कि काफ़ी लोग कह रहे थे कि हम लोग पहली साल जो हमारा फर्टिलाइजेशन शेड्यूल वो क्या रहता है, क्या क्या हम अप्लाई करते हैं अपने आउट प्लांट में। जैसा कि मैं पहले भी थोड़ा बहुत आपसे वीडियो शेयर कर चुका हूँ कि हमारा ज़्यादातर जो प्रैक्टिस है वो ऑर्गेनिक प्रैक्टिस ही रहती है, जिसमें हमारा एट्टी परसेंट ऑर्गेनिक मटेरियल हम लोग डालते हैं और ट्वेंटी परसेंट के आसपास हम लोग केमिकल जो है यूज़ करते हैं। अब देखिए ये साल के प्लांटेशन हमने थ्री फ्रूट भी रखे हैं इसमें। साइज़ काफ़ी अच्छा, उसके बावजूद ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी है। तो बात करते हैं हम सॉइल एप्लीकेशन की। देखिए जब हमने प्लांट लगाया था तो तकरीबन हमने तीन तीन चार चार किलो इसमें एक प्लांट के प्लांट में प्लांट लगाते हुए एक टाइम हमने तीन से चार किलो हमने इसमें अपना वर्मी कंपोस्ट डाला था और साथ में माइक्रोराइजा ह्यूमिक एसिड वगैरह तो हम लोगों ने पहले ही स्टार्टिंग में कर लिया था। और जब हम लोगों ने इसकी ट्रेंचें बनाई थी तो तकरीबन हमने इसमें पहले गोबर की भी काफ़ी अच्छी खासी परत डाली थी, वो भी मैंने शायद आप लोगों से अपने वीडियो के माध्यम से शेयर किया था। अगर आप हमारा पेज फॉलो करते हैं, अगर आप प्रॉपर वीडियो देखते हैं तो देखिए उसके रिज़ल्ट काफ़ी अच्छे है। और उसके बाद जो हम लोगों ने अप्लाई किया था इसमें, आप जैसा कि देख पा रहे होंगे सॉइल में तो हमने इसमें ऐड भी डाली है पर प्लांट जो है दो दो किलो के आसपास। ये भी काफ़ी नाइट्रोजन का एक अच्छा सोर्स है जो धीरे धीरे प्लांट को मिलता रहता है और जिसकी परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं। और अभी इसमें हम लोगों ने जो अगर केमिकल की बात करूँ, ये तो हमारा ऑर्गेनिक प्रैक्टिस होगी और एक दो हम ड्रिंचिंग कर चुके हैं इसमें तकरीबन ह्यूमिक एसिड की। और अब फर्टिलाइज़र की बात करें तो हमने अभी तक इसमें खाली एक डोज़ डाला है। हर प्लांट में पर प्लांट जो है या हमारे प्लांट के साथ तकरीबन इस एरिया में पचास पचास ग्राम हमने उन्नी उन्नी डाला है। वो आप किसी का भी ले सकते हैं जिसके आपको रिज़ल्ट बेटर लगते हो, आप उसको इस पर अप्लाई कर सकते हैं। इसे डाल के तकरीबन हमें 20 से 25 दिन हो चुके हैं और जो है अब एक डोज जो है देने का टाइम भी आ चुका है। ये बिग बक्स काफ़ी अच्छा फ्रूट बन रहा है। और जो शेड्यूल की बात है, अब एक डोज और देना पड़ेगा इसमें हमें केमिकल का। जो फर्टिलाइज़र जो है वो हम दोबारा से अभी हम लोग इसमें एक डोज दोबारा से उन्नी उन्नी का देंगे। वो पहले मैंने मैनुअली दिया था, इस बार हम लोग थोड़ा पानी के साथ मिक्स करके कर, मिक्स करके देंगे। आप अगर आप देख पा रहे हो देख पा रहे हो तो हमारे पास अभी तक जो है ड्रिप लाइन वो हम लोगों ने इंस्टॉल नहीं हुई है, क्योंकि ट्रेलिस का काम भी हमारा स्टार्ट होने वाला है, क्योंकि प्लांट्स जो है काफ़ी हरे भरे जा रहे हैं। इसके लिए हमें अभी ट्रेलिस हम लोगों ने पोल्स जो है वो ऑलमोस्ट सारे लगा दिए है। पहली साल जो होता है कि अगर आप ट्रेलिस इंस्टॉल कर सके प्लांट की को सीधा रख पाने में अगर आप लोग कामयाब हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं उसके बढ़िया ही अच्छे रिज़ल्ट आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि प्लांट की कनोपी बिल्कुल सीधी बनेगी। और जो अगर हम न्यू प्लांट में अगर फेदर्स की बात करेंगे, जो भी कंपटीशन थे वो हम लोगों ने साथ साथ रिमूव कर दिए थे पहले, जिसकी वजह से जो स्ट्रेंथ है सारी वो लीडर में की। आप देख सकते हैं हमने इतनी दूर से इसे काटा था और दोबारा से हमें एक नया फेदर मिलने वाला। अब देखिए जो ये इस तरीके से ग्रोथ है, ये ज़्यादा भाग रहा है तो आप इसको भी रिमूव कर लीजिए। जो बाहर वाला इसे रहने दीजिए, ये आपका जो है आइज़ बिल्कुल भी डर नहीं होगी। हाँ, फर्टिलाइजेशन सेकंड डोज अभी भी हम अप्लाई करेंगे, क्योंकि इस बारी काफ़ी मॉइस्चर है, बारिशें काफ़ी आ रही है, तो अगर आप पानी के साथ घोल के देंगे तो लीच होने की काफ़ी संभावना रहती है। इसे मेरा मानना है कि अगर आप लोग जो भी फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं उसे मैनुअली अगर अपने प्लांट को देंगे तो होपफुली वो उसको बहुत अच्छे तरीके से प्लांट अपटेक करेगा। मिलते हैं पंद्रह बीस दिन के बाद कि उसके बाद क्या रिपोर्ट रहती है हमारे प्लांट की, कितना विगर और लेता है। तब तक के लिए धन्यवाद।